Hello friends, तो आठ बज चुके हैं और हम लोग तैयार है जीके जीएस के एक शानदार क्लास के लिए। आज के इस क्लास में फ्रेंड्स जितने भी क्वेश्चन पढ़ने वाले हैं, सुन लीजिए ध्यान से। आज के इस क्लास में जितने भी क्वेश्चन पढ़ेंगे वो आपको जो फ्रेंड्स प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पूछा गया था बिल्कुल उसी पे आधारित सभी क्वेश्चन है, ठीक है। और आपके जैसा लेवल का, मतलब जिस लेवल का एग्जाम में क्वेश्चन आता है उसी लेवल के ये सभी क्वेश्चन है। और ये फ्रेंड्स मैं बता दूं कि यह क्लास आपके लिए बिल्कुल फ्री में हो रहा है अभी यूट्यूब पे। और तो क्या करना आपको, हर रोज़ आठ बजे जुड़ना है और सभी क्वेश्चन को आपको याद कर लेना, ठीक है। बिल्कुल फ्रेंड्स इसी तरह का क्वेश्चन आता है। चलिए क्लास को हम लोग स्टार्ट करते हैं, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन कहता है फ्रेंड्स, पहला नंबर है कि निम्नलिखित में से किसने सोमप्रकाश नामक समाचार पत्र शुरू किया था, ठीक है। बिल्कुल ऐसा ही क्वेश्चन आएगा जी। देखिए बहुत सारे बच्चे गलती क्या करते हैं, वो बहुत हार्ड क्वेश्चन पढ़ते हैं, या कुछ लड़के क्या करेंगे कि मतलब वो बहुत ईजी क्वेश्चन पढ़ते हैं, ठीक है। और ये दोनों गलती आपको नहीं करना, ना ईजी क्वेश्चन पढ़ना है और ना ज़्यादा हार्ड क्वेश्चन पढ़ना है। आपका फ्रेंड्स जो क्वेश्चन पढ़ना है वो मीडियम लेवल क्वेश्चन पर ज़्यादा ध्यान देना, ठीक है, मीडियम लेवल, ठीक है। इसी लेवल का फ्रेंड्स एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। तो चलिए हम लोग बताइए इसका आंसर क्या होगा। निम्नलिखित में से किसने सोमप्रकाश नामक समाचार पत्र शुरू किया था? तो सही जवाब हो जाए फ्रेंड्स, ज़्यादा किया ईश्वर चंद्र विद्यासागर ने सोमप्रकाश नामक समाचार पत्र शुरू किया था, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन क्या कहता है जी, दूसरा नंबर क्वेश्चन है, कांग्रेस के निम्नलिखित नेताओं में से कौन एक कैबिनेट मिशन योजना के पक्ष में पूरी तरह से था, ठीक है। कांग्रेस के निम्नलिखित नेताओं में से कौन एक कैबिनेट मिशन योजना के पक्ष में पूरी तरह से था? कैबिनेट मिशन योजना के पक्ष में पूरी तरह से था। क्या होगा सही जवाब इसका? तो फ्रेंड्स याद रखिएगा सरदार पटेल इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन है तीसरा नंबर, मोंटेग्यू चेम्सफोर्ड की रिपोर्ट आधार बनी थी, ठीक है। मोंटेग्यू चेम्सफोर्ड की रिपोर्ट आधार बनी भारतीय परिषद अधिनियम उन्नीस सौ नौ, भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस, भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस या फिर भारत स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस। तीसरा का सही जवाब हो जाएगा फ्रेंड्स, याद रखिएगा भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है चौथा number, lectures from Colombo to Almora निम्नलिखित में से किस एक के अनुभव पर आधारित है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है, एग्जाम में आ सकता है। क्वेश्चन कहता है कि lectures from Colombo to Almora निम्नलिखित में से किस एक के अनुभव पर आधारित है? चौथा का आंसर कौन बताएगा जी? याद रखिएगा सही जवाब हो जाएगा स्वामी विवेकानंद, इसका सही जवाब हो जाएगा जी। आगे चलते हैं हम लोग, ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। पांच नंबर क्वेश्चन कहता है जी, इसमें से कौन भारत में मुसलमानों की उच्च शिक्षा के लिए पथ प्रदर्शक बने? अमीर अली, बदरुद्दीन तैयब जी, सैयद अहमद खान या फिर सैयद अली खान। फिर से फ्रेंड्स आप सभी को बताते हैं कि डीएलएड का जो एग्जाम होता है फ्रेंड्स, इसमें आपको टफ क्वेश्चन नहीं पढ़ना, ठीक है, और ये बहुत बड़ा एग्जाम भी नहीं होता है। तो क्या करना आपको, अगर आप पेड बैच लेना चाहते हैं तो ले लीजिए, मना नहीं करेंगे, लेकिन आप चाहते हैं कि बिल्कुल फ्री में और बेहतर तैयारी हो तो यहाँ आप जरूर जुड़ जाइएगा। हम तैयारी कैसे करवाते हैं, हम बहुत आपको नहीं पढ़ाएंगे, ठीक है। अभी बहुत सारे बच्चे नए होंगे जो पहली बार इस एग्जाम को देंगे, ठीक है, तो आपको हम बहुत चीज़ नहीं पढ़ाएंगे, ऐसा नहीं कि बहुत सारा चीज़ आपको पढ़ाना, नहीं, वही चीज़ पढ़ना है जो आपके एग्जाम में आता है, ठीक है। बिल्कुल इसी लेवल का क्वेश्चन पढ़ना है, प्रीवियस ईयर जैसा पूछा गया था उसी के अनुसार पढ़ना है, ठीक है। तो हम ऐसे आपको तैयारी कर पाएंगे, ठीक। चलिए अब जो बात नहीं करना है, क्वेश्चन पे आते हैं हम लोग। इसमें से कौन भारत में मुसलमानों की उच्च शिक्षा के लिए पथ प्रदर्शक बने थे? तो पांचवा का सही जवाब हो जाएगा सैयद अहमद का, इसका सही जवाब है। आगे चलते हैं हम लोग। छठा नंबर क्वेश्चन कहता है जी कि निम्नलिखित में से कौन सा एक सबसे सूखा स्थल है? मुंबई, दिल्ली, लेह या फिर बेंगलोर। सबसे सूखा स्थल की बात करें तो सही जवाब हो जाएगा लेह जो होता है जी सबसे सूखा स्थल है, छठा का सी हो गया। आगे चलते हैं। सात नंबर क्वेश्चन है, उत्तर पूर्वी मानसून से सबसे अधिक वर्षा प्राप्त करने वाला राज्य, ठीक है। उत्तर पूर्वी मानसून से सबसे अधिक वर्षा प्राप्त करने वाला राज्य असम, पश्चिम बंगाल, तमिलनाडु या फिर उड़ीसा। तो सातवां का सही जवाब हो जाएगा friends option number C Tamil Nadu इसका सही आंसर है, ठीक है जी, ऑप्शन नंबर सी हो गया। अगला क्वेश्चन आठवां नंबर कि भारत की सर्वाधिक वर्षा मुख्यतः प्राप्त होती है। भारत की सर्वाधिक वर्षा जो है किससे प्राप्त होती है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम में आ सकता है, ठीक है। भारत की सर्वाधिक वर्षा मुख्यतः किससे प्राप्त होती है? तो सही जवाब हो जाएगा दक्षिण पश्चिमी मानसून से, आठवां का बी हो गया जी। नौ नंबर क्वेश्चन कहता है, ठीक है, चलिए नौ नंबर क्वेश्चन है जी कि मानसून शब्द की व्युत्पत्ति किस भाषा से हुई है? सुनिए, यह जो मानसून शब्द है तो मानसून शब्द की व्युत्पत्ति किस भाषा से हुई है? अरबी, स्पेनिश, हिंदी या फिर आंग्ल। तो फ्रेंड्स सही जवाब हो जाएगा, आ, इसका सही जवाब क्या होगा जी बताइए। मानसून शब्द की व्युत्पत्ति किस भाषा से हुई है? तो सही जवाब हो जाएगा फ्रेंड्स बताइए। एक क्वेश्चन आपको ये वाला होमवर्क देते हैं, ठीक है, एक क्वेश्चन आपको ये वाला होमवर्क हो गया, इसका आंसर आपको बताना है। आगे चलते हम लोग, दो क्वेश्चन आपको होमवर्क देंगे, ठीक है। एक क्वेश्चन दे दिया, स्क्रीनशॉट कर लीजिएगा, इसका आंसर जो है क्लास खत्म हो जाने के बाद कमेंट करना है, ठीक है। और बहुत सारे लोग जो है आंसर बताते भी हैं, इससे पता चलता है कि हमको कि आप लोग तैयारी कर रहे हैं और पढ़ रहे हैं, ठीक है। चलिए, ऐसा क्लास आपको बिल्कुल फ्रेंड्स बताते हैं पेड बैच में भी नहीं मिलेगा, जैसा क्वेश्चन पढ़ रहे हैं आपको पेड बैच में भी नहीं मिलेगा। बस विश्वास करिए और जुड़े रहिए। आपको तैयारी हम दो हज़ार तेईस में भी करवाए हैं डीएड का, दो हज़ार बाईस में भी डीएड का तैयारी करवाए हैं, ठीक है। तो मेरे पास अनुभव है कि कैसा क्वेश्चन आता है, ठीक है। और जिनको हम तैयारी करवाए थे वो अभी सरकारी कॉलेज में है भी, अपना तैयारी कर रहे हैं, ठीक है, मतलब पढ़ाई कर रहे हैं। चलिए दस नंबर क्वेश्चन है, भारत का राष्ट्रीय आदर्श वाक्य बताइए। भारत का राष्ट्रीय आदर्श वाक्य सत्यमेव जयते, ठीक है जी। दसवां का ऑप्शन नंबर हो जाएगा सत्यमेव जयते, इसका सही जवाब है। आगे बढ़ते हम लोग। ग्यारह नंबर क्वेश्चन है कि बाघ से पूर्व भारत का राष्ट्रीय पशु था। बाघ से पहले भारत का राष्ट्रीय पशु था हिरन, सिंह, साढ़ या फिर या फिर नीलगाय। सिंह था, ठीक है जी। बाघ से पूर्व भारत का जो राष्ट्रीय पशु था वो सिंह था, ग्यारह का बी हो गया। आगे चलते हम लोग। बारह नंबर क्वेश्चन है कि भारत का राष्ट्रीय गीत किस ग्रंथ से संकलित है? भारत का जो राष्ट्रीय गीत है, ठीक है, भारत का राष्ट्रीय गीत किस ग्रंथ से संकलित है? आनंद मठ, मुंडकोपनिषद, कठोपनिषद या फिर भारत भारती। बारह का सही जवाब क्या होगा जी? चलिए बताइए, भारत का जो राष्ट्रीय गीत है किस ग्रंथ से संकलित है? एक ये क्वेश्चन आपको होमवर्क दे, ठीक है। चलिए दो क्वेश्चन आपको होमवर्क है, इसका आंसर आपको बताना है। आगे चलते हैं हम लोग।
तेरह नंबर क्वेश्चन है कि भारत का राष्ट्रीय गीत सबसे पहले कहाँ गाया गया था? Most important most VVI question है कि भारत का राष्ट्रीय गीत सबसे पहले कब गाया गया था? क्या होगा आंसर इसका? चलिए बताइए, तेरह का आंसर क्या होगा? तो फ्रेंड्स सही जवाब हो जाएगा अठारह सौ छियानवे में इसका सही जवाब है, ठीक है जी, अठारह सौ छियानवे में। आगे चलते हैं हम लोग। चौदह, इसमें से कौन सा पुरस्कार केवल रक्षा कर्मियों को दिया जाता है? इसमें से कौन सा पुरस्कार जो है केवल केवल रक्षा कर्मियों को दिया जाता है? केवल रक्षा कर्मियों को दिया जाता है। द्रोणाचार्य पुरस्कार, भारत रत्न, कलिंग पुरस्कार या फिर अशोक चक्र। तो चौदह का सही जवाब हो जाएगा फ्रेंड्स, याद रखिएगा, ठीक है, अशोक चक्र जो होता है वो केवल रक्षा कर्मियों को दिया जाता है। चौदह का डी हो गया। आगे बढ़ते हैं हम लोग। पंद्रह नंबर क्वेश्चन है कि भारत रत्न सम्मान पाने वाली प्रथम महिला कौन है? भारत रत्न सम्मान पाने वाली प्रथम महिला कौन है? Indira Gandhi, Mother Teresa, Sarojini Naidu, Lata Mangeshkar. Bharat Ratna सम्मान पाने वाली प्रथम महिला कौन है? तो सही जवाब हो जाए फ्रेंड्स, इंदिरा गांधी जो है भारत रत्न सम्मान पाने वाली प्रथम महिला है। पंद्रह का ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब है। आगे चलते हैं हम लोग। सोलह नंबर क्वेश्चन कहता है यदि पोस्टल इंडेक्स नंबर छः से शुरू हो तो वह डाकघर संभवतः किस राज्य में स्थित होगा? यदि पोस्टल इंडेक्स नंबर छः से शुरू हो तो वह डाकघर किस राज्य में स्थित होगा? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम में आ सकता है, याद रखिए फ्रेंड्स, केरल इसका सही जवाब है, ठीक है, केरल। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं हम लोग। सत्रह नंबर क्वेश्चन है, डाक विभाग की स्थापना कब हुई थी? डाक विभाग की स्थापना कब हुई थी? मोस्ट वीवीआई क्वेश्चन, डाक विभाग की स्थापना कब हुई थी? अठारह सौ चौवन, अठारह सौ चौंतीस, अठारह सौ अंठानवे या फिर अठारह सौ तिरानवे। तो सत्रह का सही जवाब हो जाए फ्रेंड्स, अठारह सौ चौवन में डाक विभाग की स्थापना हुई थी, अठारह सौ चौवन इसका सही जवाब है। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अठारह नंबर क्वेश्चन है कि प्रतिवर्ष पूरे भारत में राष्ट्रीय पर्यटन दिवस कब मनाया जाता है? राष्ट्रीय पर्यटन दिवस, ठीक है, दिवस से एक क्वेश्चन आएगा, बहुत ज़्यादा चांस है। तो क्वेश्चन कहता है कि प्रतिवर्ष पूरे भारत में राष्ट्रीय पर्यटन दिवस कब मनाया जाता है? तेईस जनवरी को, चौबीस जनवरी को, पच्चीस जनवरी को या फिर सत्ताईस जनवरी को। अट्ठाईस का, सॉरी अठारह का आंसर पच्चीस जनवरी को मनाया जाता है, ठीक है जी, पच्चीस जनवरी को राष्ट्रीय पर्यटन दिवस मनाया जाता है। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। उन्नीस नंबर क्वेश्चन कहता है कि आईसीसी अवार्ड 2023 में किस पुरुष क्रिकेटर को साल का सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी का पुरस्कार मिला है? बताइए क्या होगा सही जवाब इसका? आईसीसी अवार्ड 2023 में किस पुरुष क्रिकेटर को साल का सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी का पुरस्कार मिला है? Pat Cummins, option number C, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब हो जाएगा, पैट कमिंस जो ऑस्ट्रेलिया के खिलाड़ी हैं। बीस नंबर क्वेश्चन है, हृदय का पहला प्रतिस्थापन किसके द्वारा किया गया था? हृदय का पहला प्रतिस्थापन किसके द्वारा किया गया था? William Harvey, F G Hopkins, Louis Pasteur या फिर बार्नार्ड के द्वारा। बीस का सही जवाब कमेंट करिए, ठीक है।
हृदय का पहला जो प्रतिस्थापन है जी किसके द्वारा किया गया था? तो बर्नार्ड के द्वारा किया गया था। बीस का ऑप्शन नंबर डी हो गया। आगे चलते हैं हम लोग। इक्कीस नंबर क्वेश्चन है, विकास का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था? विकास का सिद्धांत, विकास का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था? अब पास्चर, अरस्तु, मेंडल या फिर डार्विन। विकास का सिद्धांत की बात हो रहा है, ठीक है। तो विकास का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था फ्रेंड्स? डार्विन ने। इक्कीस का ऑप्शन नंबर डी इसका सही जवाब है। आगे चलते हैं हम लोग। बाईस नंबर क्वेश्चन है कि कौन व्यक्ति हाल ही में सशस्त्र सीमा बल एसएसबी के नए महानिदेशक बने हैं? कौन व्यक्ति हाल ही में एसएसबी के नए महानिदेशक बने हैं? नारायण दास वर्मा, अमित कुमार गुप्ता, सुरेश सिंह नागर, दलजीत सिंह चौधरी। तो बाईस का सही जवाब हो जाएगा फ्रेंड्स, याद रखिएगा दलजीत सिंह चौधरी इसका सही जवाब है, बाईस का डी हो गया। आगे चलते हैं हम लोग। तेईस नंबर क्वेश्चन है कि एडवर्ड जेनर किस रोग से जुड़े हुए हैं? एडवर्ड जेनर किस रोग से जुड़े हुए हैं? चेचक, लकवा, आंत्रज्वर, विसूचिका। कमेंट करिए क्या होगा सही जवाब इसका, कमेंट करिए। एडवर्ड जेनर जो है किस रोग से जुड़े हुए हैं जी? तेईस का आंसर एडवर्ड जेनर किस रोग से जुड़े हुए हैं? तो तेईस का सही जवाब हो जाएगा फ्रेंड्स, याद रखिएगा चेचक से, ठीक है, चेचक ऑप्शन नंबर ए हो गया। चौबीस नंबर क्वेश्चन कहता है कि हरगोविंद खुराना को किस क्षेत्र में प्रतिष्ठित नोबेल पुरस्कार मिला था? ठीक है, हरगोविंद खुराना को किस क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार मिला? जैव रसायन के क्षेत्र में, चिकित्सा विज्ञान के क्षेत्र में, साहित्य के क्षेत्र में या फिर अर्थशास्त्र के क्षेत्र में? तो फ्रेंड्स चौबीस का सही जवाब हो जाएगा आपका, ठीक है, चिकित्सा विज्ञान के क्षेत्र में हरगोविंद खुराना को नोबेल पुरस्कार मिला था। चौबीस का बी हो गया। पच्चीस नंबर क्वेश्चन है, कौन व्यक्ति हाल ही में पेप्सिको इंडिया के नए सीईओ बने हैं? ठीक है, पेप्सिको इंडिया के नए सीईओ बने हैं, क्या होगा आंसर इसका? कमेंट करिए, ठीक है, क्या होगा आंसर इसका? महेश पांड्या, जागृत कोटेचा, राजेंद्र निगम या फिर या फिर या फिर अशोक त्रिपाठी। तो फ्रेंड्स पच्चीस का सही जवाब हो जाएगा जागृत कोटेचा, इसका सही जवाब है। पच्चीस का ऑप्शन नंबर बी हो गया, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। छब्बीस नंबर क्वेश्चन है कि प्रतिवर्ष तेईस जनवरी को पूरे भारत में किनकी जयंती पर पराक्रम दिवस मनाया जाता है? छब्बीस का आंसर क्या होगा जी? छब्बीस का आंसर क्या होगा? तो फ्रेंड्स सही जवाब हो गया इसका सुभाष चंद्र बोस, इसका सही जवाब है, ठीक है। चलिए तीस क्वेश्चन है जी, ठीक है। टिश्यू कल्चर किसके अध्ययन के लिए संबंधित होता है? टिश्यू कल्चर जो है किसके अध्ययन के लिए, किसके अध्ययन के लिए संबंधित है? तो सत्ताईस का सही जवाब हो जाएगा फ्रेंड्स, याद रखिएगा ऑप्शन नंबर डी अनुवांशिकी के लिए से, ठीक है, सत्ताईस का डी हो गया। अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन है, जंतु तथा उसके आसपास के वातावरण संबंधी अध्ययन को क्या कहते हैं? अट्ठाईस का आंसर, तो फ्रेंड्स सही जवाब हो जाएगा पारिस्थितिकी कहते हैं। अट्ठाईस का ऑप्शन नंबर ए हो गया, ठीक है, अट्ठाईस का ऑप्शन नंबर ए हो गया। उनतीस नंबर क्वेश्चन है, किस वर्ग में एक कोशिका यूकैरियोटिक जीवधारी शामिल है? किस वर्ग में एक कोशिका यूकैरियोटिक जीवधारी शामिल है? तो उनतीस का सही जवाब हो जाएगा फ्रेंड्स प्रोटिस्टा, इसका सही आंसर हो जाएगा। और एक क्वेश्चन और पढ़ेंगे हम लोग।
तीस नंबर क्वेश्चन है, कोमल शरीर वाले प्राणी कौन से प्राणी संघ में शामिल है? ठीक है, क्या होगा सही जवाब इसका? कोमल शरीर वाले प्राणी कौन से प्राणी संघ में शामिल होते हैं? तो तीस का सही जवाब हो जाएगा फ्रेंड्स, याद रखिएगा संघ मोलास्का इसका सही जवाब हो गया, ठीक है, तीस का बी हो गया। तो फ्रेंड्स आज जो है आपको रिकॉर्डेड वीडियो दिए थे, क्योंकि इसीलिए हम लोग तीसरी क्वेश्चन पढ़े हैं। हर रोज आपको फ्रेंड्स पचास से साठ क्वेश्चन हर रोज पढ़ेंगे, ठीक है, और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पढ़ेंगे, ठीक है। चलिए समाप्त करते हैं हम लोग।